दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले TVS vs KWN के बीच होने वाले करवान के बीच होने वाले CBFS T20 match के बारे में। हर एक प्लेयर का सारा इंफॉर्मेशन, कौन किस नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आएगा, कौन कितने ओवर बॉल करके देने वाला है इस मैच का, आपके लिए पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बदल क्या होगा, दो से तीन आपके लिए कौन से ऐसे रिस्की प्लेयर होंगे जो कि आपको इस मैच में मिनी जीएल से लेकर के मेगा जीएल तक के पैसे कमाने में मदद करके दे पाएंगे। स्मॉल लीग में आप कैसे परफेक्ट टीम बना सकते हो, कौन सी टीम में जीत सकती है, सभी चीजों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। बस आपको एक ही चीज का ध्यान देना है, टॉस हो जाने का, लाइनअप आ जाने का, जो भी हमारी फाइनल टीम होगी जिससे भी मैं खुद अपने पैसे लगाऊंगा वो टीम मैं आखिरी के पांच मिनट पे स्क्रीनशॉट के जरिए अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा। हमारे चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा। ना मिले तो सीधे सीधे कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा, यानी कि आपके पास लिंक भेज दूंगा। सबसे पहले ये जो मैच है मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं टीवीएस की टीम के जीतने के चांस ज्यादा, टीवीएस की टीम इस सीजन की सबसे स्ट्रॉन्ग टीमों में से एक है। ये हो गया मेरा पहला प्रेडिक्शन। ये जो मैच है मुझे लगता है कि टीवीएस की टीम में जीतने वाली है। ये जो मैच होने वाला है ये आपको शारजाह में होने वाला है। यहाँ पर रन बनाना काफी आसान है। अगर टीवीएस की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तो 155 रन के करीब बना करके दे पाएगी। वहीं अगर कारवन की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है तो मुझे लगता है कि 130 से 140 के बीच मैक्सिमम स्कोर बना करके दे पाएगी। तो मुझे यही लग रहा है कि कहीं ना कहीं टीवीएस की टीम के जीतने के चांस ज्यादा है। विजन शिपिंग की टीम ने इससे पहले सीबीएफएस में काफी सीरीज खेल रखा है और टी ट्वेंटी के लेवल पर इनके प्लेयर्स ने काफी अच्छे मैचेस भी खेल रखा है और काफी आसानी से ज्यादातर मौकों पे मैचेस जीते भी हुए हैं। सबसे पहली चीज, इस सीजन में सीबीएफएस के पहली बार टीवीएस की टीम खेलने वाली है। जो लोग इनके प्लेयर्स के बारे में नहीं जानते हैं, सबसे इनका बड़ा प्लेयर है एम नदीम, जो कि बल्लेबाजी में भी नंबर तीन पे आएगा। बॉल से भी आपको ज्यादातर मौकों पे तीन ओवर से लेकर के चार ओवर करेगा ही करेगा। आखिरी के सो इसने छह मैचेस खेल रखा है, उसमें से चार ऐसे मैच गए हुआ जहां पर इसने फैंटेसी के सेवेंटी प्लस पॉइंट्स ला करके आया हुआ है, यानी कि इस समय काफी फॉर्म में है और आपको अपनी टीम में कैप और वीसी बना करके चलने की कोशिश करना है। साकिब महमूद जो कि इस समय टीवीएस की टीम ओर से कप्तानी करेगा, बल्लेबाजी में ओपनर आएगा। जब भी इनकी टीम पांच ही बॉलर्स के साथ खेलेगी वहां पे एम साकिब के भी एक दो ओवर दिए जा सकते हैं। कई बार ये भी हुआ है जहां पर एस मोहम्मद महमूद ने चार चार ओवर पूरा बॉल भी कर रखा है, लेकिन ना ही बल्लेबाजी में कोई बहुत बड़ा प्लेयर है, ना ही बॉलर बहुत ज्यादा अच्छा है, लेकिन अपनी टीम के लिए कप्तानी कर रहा है, बल्लेबाजी में भी ओपनर आएगा, शुरू की ओर से में बॉल भी करेगा, तो जरूरी प्लेयर रहेगा।
उसके अलावा अब आपको यहाँ पे सोचना ही है कि आपको फयाज खान को लेना है या फिर एम इकराम झंझुआ को लेकर के चलना है। ओवरऑल काफी अच्छा प्लेयर है एम झंझुआ, बॉलर काफी अच्छा है, लेकिन फयाज खान एक ऐसा प्लेयर है जो कि रिसेंटली मैचेस में काफी फॉर्म में नजर आया हुआ है। अगर आपको लग रहा है कि टीवीएस की टीम मैच जीतने वाली है, अगर टीवीएस की टीम पहले बॉल कर रही है तो वहां पे मैं एम झंझुआ को लेकर के चलूंगा। वहीं अगर टीवीएस की टीम सेकेंड इनिंग में बॉल कर रही है तो वहां पे मैं फयाज अहमद को लेकर के चलूंगा, क्योंकि फयाज ने आखिरी के अपने पांच मैच खेल रखे हैं, उसमें से एक मैच ऐसा गया हुआ जहां पे इसको पांच विकेट मिला हुआ है, दो ऐसे मैच गया हुआ जहां पे इसको दो दो विकेट मिला हुआ है और एक ऐसा मैच गया जहां पे इसको एक विकेट मिला हुआ है, यानी कि रिसेंटली फॉर्म इसका काफी अच्छा है। अगर पहले बॉल होगा वहां पर आप एम झंझुआ को भी लेकर के चल सकते हो। उसके अलावा यहाँ से बॉलिंग ऑप्शन है, सबसे पहले तीन अच्छे बॉलर इनकी टीम ओर से, जिनमें नाम जे घानी का है, एम रोहित खान का है और एस मलूक का है। जे घानी एक ऐसा प्लेयर है जो कि बल्लेबाजी में भी नंबर छह पे आकर के दस रन बीस रन ऐसे रन भी बना सकता है। सेम वही एम रोहित का भी बल्लेबाजी क्रम नंबर आठ पे दस बीस रन भी बना करके दे सकता है, लेकिन बाकी मलूक जो है बल्लेबाजी में दसवें और ग्यारहवें नंबर करीब आएगा। ये तीनों बॉलर्स मुझे लगता है कि प्लेइंग इलेवन में रहने चाहिए। ये तीनों बॉलर्स आपको चार चार ओवर पूरा करके देंगे। अगर टीवीएस की टीम पहले बॉल कर रही है तो वहां पर आपको टीवीएस के बॉलर्स को पूरी तरीके से ध्यान दे करके चलना है, लेकिन अगर सेकंड बॉल कर रही है वहां पर आप KWN के बॉलर्स के ऊपर भी ध्यान दे करके चल सकते हो। बाबर इकबाल जो कि इस समय कारवान की टीम ओर से कप्तानी कर रहा है, पहले वाले मैच में स्टेडियम में था ही नहीं, मैच में भले ही खेल रहा था लेकिन था ही नहीं वहां पे, बल्लेबाजी भी नहीं आई, बॉलिंग भी नहीं आई, कुछ भी नहीं आई। लेकिन दूसरे वाले मैच में इसने तीन ओवर बॉल किया, अपनी टीम के लिए कप्तानी कर रहा था, वहां पे इसको दो विकेट भी मिले हुए हैं। तो बॉलर काफी अच्छा है, स्पिनर बॉलर है और देखने को इससे ये मालूम चला कि आखिरी वाले मैच में वापसी कर चुका है, तो मुझे लगता है कि आपको लेकर के चलने का मन आप ले सकते हो। बाकी एच भरवाल आपके लिए एक जरूरी प्लेयर रहेगा जो कि चार ओवर पूरा करेगा, शुरू में दो ओवर करेगा, आखिरी कोर्स में दो ओवर करेगा। यहाँ से जाहिद मुनीर, नाम इसका ऑलराउंडर्स में काफी सही प्लेयर भी है। पहले वाले मैच में इसने तीन ओवर बॉल भी किया जहां पे इसको एक विकेट भी मिला, बल्लेबाजी में भी पांचवें नंबर पे आकर के इसने रन भी बनाए। दूसरे वाले मैच में इसकी बल्लेबाजी आई नहीं और बॉलिंग से सिर्फ इसने एक ही ओवर किया। क्यों? क्योंकि KWN के पास काफी बॉलर्स है। पहले वाले मैच में बाबर इकबाल ने बॉल नहीं किया था, वहां पे जाहिद अली मुनीर को बॉल मिला था। बाकी मेनली जो है इनके बॉलर्स में एच भरवाल है, बाबर इकबाल है, उमैर अली खान है, एच लुकमैन है और यहाँ से अवेश अली शाह है। ये सारे इनके मेन बॉलर्स हैं। यहाँ से क्यू अवान भी एक ओवर करीब कर सकता है, के बिन तनवीर भी आपको दो ओवर से तीन ओवर करेगा, यानी कि दोनों बॉलर्स का मिला, ये दोनों प्लेयर का मिलाकर के तीन ओवर के करीब कम से कम मतलब तीन ओवर करीब बॉल होगा और ये तीनों प्लेयर्स का मिला करके।
करीब करीब आपको 9 ओवर बॉल देखने को मिलने वाला है। उसके अलावा ये जो दो बॉलर है इनका मिला करके आपको 7 ओवर करीब बॉल मिलने वाला है। तो इस तरीके से बॉल होगा। यही रीजन है कि मुझे लगता है कि जहीर, जाहिद मुनीर के ओवर कम किए एक बार फिर से जाने वाले हैं। अगर इनमें से कोई ऐसा प्लेयर हो जो कि ना खेले, जो कि ना खेले, क्योंकि उमैर अली को ज़्यादातर मौकों में 4 ओवर पूरा मिलेगा, लुकमैन और अवेश अली के शाह को भी 3-3 ओवर मिलना चाहिए। तो ये चीज़ है कि अगर ये तीनों में से कोई एक बॉलर ना खेले तो वहां पर आपको मालूम चलेगा कि जाहिद अली को बॉलिंग करने के चांस और भी बढ़ जाएंगे। अभी के लिए उमैर अली को लेकर के चलने वाला हूँ, एम झंझुआ को भी लेकर के चलूंगा अगर टीवीएस की टीम पहले बॉल कर रही है। टीवीएस की टीम अगर पहले बॉल कर रही है, यहाँ पर हमने किया यह है कि टीवीएस के चारों और रोदस को ले रखा है, यानी कि टीवीएस के ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे प्लेयर है। यहाँ से मलुक ने भी आखिरी के 6 मैचेस में इसको 9 विकेट मिला हुआ है, यानी कि मलुक भी काफ़ी अच्छे फॉर्म में है। एम रोहित खान ने भी आखिरी के पाँच, सॉरी आखिरी के 4 मैचेस में इसको 4 विकेट मिला हुआ है, 2 मैच में फ्लॉप हुआ, 2 मैचेस में 2-2 विकेट मिला हुआ है। जे घानी ने भी आखिरी के 5 मैचेस में 5 विकेट भी मिला हुआ है, एक मैच में इसने 26 रन के करीब रन भी बनाए हुआ है। मैं अभी के लिए जे घानी को लेकर के चलने वाला हूँ। बाकी ऐसे कोई भी इतना खराब बॉलर नहीं है। मेनली टीवीएस के प्लेयर्स को आपको ध्यान दे करके चलना है, बल्लेबाजी ऑप्शन है ध्यान से देखना। अगर आप ये KWN के प्लेयर्स की तरफ देखोगे तो काफ़ी क्लियर रहेगा कि फैसल खान ओपनर आएगा क्यू अवान के साथ। नंबर 3 पे आपको नजर आएगा यहाँ से एफ खलील जो कि एज अ विकेट कीपर खेलेगा। नंबर 4 पे आपको नजर आएगा लुकमान फैसल। नंबर 5 पे आपको नजर आएगा यहाँ से जाहिद अली। नंबर 6 पे आपको नजर आएगा के बिन तनवीर। इस तरीके से इनका बल्लेबाजी क्रम ऊपर नीचे रहेगा। उमैर अली खान नंबर 7 पे रहेगा, कई बार एच लुकमैन नंबर 7 पे रहेगा, उमैर अली नंबर 8 पे आ जाएगा। इस तरीके से इनका बल्लेबाजी रहेगा। अब आपको सोचना ही है कि आपको के बिन तनवीर और यहाँ से जाहिद खा मुनीर, ये दोनों में से किसी एक ही को लेना है, क्योंकि ये दोनों में से कोई एक ही आपको परफॉर्म करके दे पाएंगे। आपका मैंने जैद मुनीर को ले सकते हो, आपका मैंने यहाँ से के बिन तनवीर को भी लेकर के चल सकते हो, जो कि बल्लेबाजी और बॉल दोनों चीज़ से अच्छा कर सकता है। अभी के लिए मैं यहाँ से आपको कहूँगा मेनली उस्मान खान आपके लिए टीवीएस का सबसे मेन बल्लेबाज से ज़रूरी प्लेयर रहेगा और मुझे लगता है कि शायद से उस्मान खान को ना भी खिलाया जाए। क्यों? क्योंकि यहाँ से ओपनर कौन आएगा? एम साकिब, है ना, एम साकिब ओपनर आ जाएगा, उस्मान खान के साथ हो सकता है। नंबर 3 पे फिर कौन आएगा? सलमान खान। ये जो है मेनली ओपनर है, मेनली ओपनर है। चांस ये रहता है ना मेनली अगर मैं उस्मान खान को ना रखूं तो क्लियर रहेगा। एम महमूद, एस महमूद और यहाँ से सलमान खान जूनियर ओपनर आ जाएंगे। नंबर 3 पे एम यहाँ से नदीम आ जाएगा। नंबर 4 पे आपको यहाँ से नजर आ जाएगा आबिद अली। नंबर 5 पे आपको फिर वही नजर आ जाएगा यहाँ से एफ दुर्गा हो सकता है। नंबर 6 पे एन फयाज आ जाएगा। इस तरीके से रहेगा।
लेकिन अब इसमें चांसेस ये हो रहे हैं चांसेस ये हो रहे हैं कि यहाँ से उस्मान खान के भी खेलने के चांस है। तो मुझे लगता है कि उस्मान खान और सलमान खान जूनियर ये दोनों में से कोई एक ही खेलेगा, जो भी खेलेगा मैं उसको लेकर के चल लूँगा। अभी के लिए मैं सोच ये रहा हूँ ना कि यहाँ पे दो प्लेयर है जिनको आप निकाल सकते हो। पहला नाम है जाहिद मुनीर का और दूसरा नाम है यहाँ से उमैर अली खान का। अगर सेकंड बॉल कर रही है करवान की टीम तो अब इन दोनों में से किसी को निकाल सकते हो। अभी के लिए मैं यहाँ से हम झंझुआ को निकाल रहा हूँ और यहाँ से लेकर के चलूंगा क्यू अवान को। क्यू अवान बल्लेबाजी में ओपनर आ रहा है, काफ़ी अच्छा बल्लेबाज भी है। बाकी अगर मान लो कि सलमान खान जूनियर खेल रहा है तो इसको लेकर के चल लूंगा। अगर टीवीएस की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है, पहले बल्लेबाजी कर रही है तो अबुद अली इस समय काफ़ी फॉर्म में, आखिरी वाले मैच में 93 रन के करीब बना करके आया हुआ है। अभी अली नंबर चार पे आकर के कभी भी आपको तेजी से रन बना करके दे सकता है, काफ़ी फॉर्म में लेकर के चलने का मन है आप लेकर के चल सकते हो। अगर आपको लग रहा है कि करवान की टीम में जीत सकती है, वहां पे क्यू अवान, फैसल खान और के तनवीर और यहाँ से लुकमान फैसल, ये चारों प्लेयर्स में से आपको किसी दो को लेकर के चलने की कोशिश करना है। यहाँ पे एफ खलीली को लूंगा क्योंकि यू अरशद का बल्लेबाजी क्रम दसवें ग्यारहवें नंबर करीब रहेगा, कोई भी इतना अच्छा प्लेयर है नहीं। यहाँ से अभी के लिए मैंने इस तरीके की टीम बनाया हुआ जिसमें दो अच्छे प्लेयर हैं। बॉलिंग ऑप्शन है आपके लिए एम रोहित खान और बाबर इकबाल, ये दोनों प्लेयर अच्छे हैं जिनको आप जीएल में रोटेशन में यूज करके चल सकते हो। जे घानी को निकाल करके यहाँ पर आपके लिए दो अच्छे प्लेयर रहेंगे। मेनली एम झंझुआ अच्छा प्लेयर रहेगा। अगर टीवीएस की टीम पहले बॉल कर रही है, अगर इन पांचों में से कोई प्लेयर नहीं खेल रहा है तो अगला प्लेयर मैं एम यहाँ से झंझुआ को ही लेकर के चलूंगा। बल्लेबाजी ऑप्शन में आपको मेनली कहूंगा क्यू अवान और फैजल खान में से किसी को लेकर के चलने की कोशिश करना। अभी के लिए मैं कैप यहाँ से लेकर के चलने का सोच रहा हूँ एम नदीम को, और वीसी लेकर के चलने का सोच रहा हूँ यहाँ से महमूद को। ये एक हमारे एनालिसिस बेस की टीम है, फाइनल टीम जो भी होगी मैं टॉस होने के बाद अपने Telegram Channel को आपको फ्री में अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा, जहां से आप फ्री में ज्वाइन हो पाओगे। फ्री में ज्वाइन जरूर कर लेना। उसके अलावा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो, यूजफुल लगा हो, एक काम कर लेना, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।